असलाम अलेकूम आज हम एक और फंक्शन लेकर आगे हैं जिसका नाम है PTMT और इस फंक्शन का काम क्या है इस फंक्शन का काम यह है कि आपको principal part of payment बताएगा जिसके बाद आप यह जान सकेंगे कि आपकी एक installment में से कितना amount आपकी interest में जाता है और कितना amount आपके तर्जे में से minus होगाता है तो last time हमने सीखा था interest part of payment जिसके बता चला था यह 5000 6470.68 टेसा में से 5000 जो है वह हमारे कम हो जाते हैं प्रॉसेट में चले जाते हैं बाकी remaining amount कितना है यह मालुम करने के लिए हमारे पास एक फॉंक्टिल में जिसका नाम है PPMT मतलब principal part of payment principal part of payment मालुम करने के लिए आपने क्या करना है सबसे पहले formula में जाना है financial function में क्लिक करना है यहां से एक function लेना है जिसका नाम है PPMT और rate पे जाके आपने rate पे ट्लिक करना है पर में जाके 1 लिखना है और enter में जाके आपने duration बताना है तो इसको value बताने है और फिर आपने rate को divide कर देना है 12 से जैसे आप इसको okay करेंगे तो यह देखिए आपको पता चल गया तो 1470 रूटीस यह आपके हर भुजीनी करज़े में से कम होगे जबके 5000 आपके profit में चले जाए और future value बालों करने के लिखने के लिख से के लिखने के लिखने पर आए चलनी से करके देखने है पे यह छोटा सा हमारा software बन जाएगा जो यह सारे कांब हमें करके बता रहा और एंपर को डिवाइट कर देंगे चल से और ओके करने पर यह देखिए टोटल अमाउंट आपके साहने आ गया तो यह एक छोटा सा सॉफ़ियर बन गया किस तरह देखे आप किसी जिरी कुछे भई क्या आपको कितना करजा लेना है या देना है सब्सक्राइब करजा देना ह और टोटल अमाउंट जितने डिटन करेंगे वो भी आपको पदर चलते है तो यह देखे फाइनचल फंक्शन में है तरीन तरीके से तमाव फंक्शन को सीखा और उसमें हमने अपनी वैल्यूस को निकलना भी सीखा और उसमें इस प्रॉब्लम के सलूशन को भी सीखा चले इसको करके देखिए अल्ला हाफिस